नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रगति और आप देख रहे हैं टोटल टीवी। खबरों की शुरुआत करेंगे जहां पानीपत शहरी सीट पर Congress के उम्मीदवार वरिंदर बुल्ले शाह की लोकप्रियता और समर्थन को देखकर उनके समर्थक और शुभचिंतक गदगद हैं। दफ्तर में भी भीड़ दिखने लगी है। लोग चाय और कार्यक्रम कराने का समय मांग रहे हैं। बुल्ले शाह ने दावा किया है कि ये चुनाव लोग लड़ रहे हैं।
पानीपत शहरी के Congress उम्मीदवार वरिंदर बुल्ले शाह की सक्रियता और व्यस्तता बता रही है कि उनके चाय के कार्यक्रमों और दूसरे दलों के नेताओं, कार्यकर्ताओं के Congress में शामिल होने की लंबी चौड़ी सूचियां तैयार हैं। इसी वजह से उनके कार्यक्रम थोड़ा आगे पीछे भी हो रहे हैं। लोग उनके दफ्तर में टाइम लेने पहुंच रहे हैं। शुक्रवार को वरिंदर बुल्ले शाह दोपहर की नमाज के वक्त ईदगाह में पहुंचे और सैकड़ों मुस्लिम भाइयों से मिले, उनसे बात करके उनका हाल चाल जाना। बाद में टोटल न्यूज से बातचीत की।
इनके भ्रष्टाचार से दुनिया तंग है, मार के रख दिया इन्होंने। इतना दस साल में जो इन्होंने काम किया है तो भला मानस आदमी तो कर नहीं सकता, सोच भी नहीं सकता। और जो काम करे हैं फिर उसके नाम की वोट क्यों नहीं मांगते? उसके नाम की वोट मांगे, प्रॉपर्टी आईडी की मांगे, पहचान पत्र की मांगे। जो धन कारपोरेशन में हुआ है ये ऐसा दुनिया में कभी कभी हिस्ट्री में नहीं हुआ कि इनके पार्षद चीख रहे हैं कि पैसे लेके आईडी बनती है, चुने हुए लोग ही चीख रहे हैं, तो फिर रह क्या गया? ये पहली बारी हुआ है कि पार्षदों की मीटिंग हो और मीडिया को बैन कर दिया जाए।
वरिंदर बुल्ले शाह ने दावा किया कि अब BJP सरकार चंद दिनों की मेहमान है। ये चुनाव Congress या वो नहीं लड़ रहे, बल्कि ये चुनाव तो लोग लड़ रहे हैं। ये शाह परिवार का दसवां विधानसभा चुनाव है।
करेंगे, करके दिखाएंगे, करके दिखाएंगे। मैं दसवां चुनाव लड़ रहा हूं इस परिवार से, Congress के टिकट के ऊपर दसवां चुनाव है। दो बारी बड़े शाहजी लड़े, छह बारी भाई लड़े और दसवां चुनाव पिछला मैं लड़ा था। दसवीं टिकट है, Congress ने हमारे में विश्वास रखा। दसवीं बारी हम चुनाव लड़ रहे हैं, एक ही विधानसभा से, कभी विधानसभा अपनी बदली नहीं, उसी हलके से लड़ा। लोगों को हम पे विश्वास है, Congress को हम पे विश्वास है, हमें Congress पे विश्वास है।
गौरतलब है कि बुल्ले शाह के दफ्तर में अब भीड़ दिखने लगी है, क्योंकि राजनीति में संकेत कुछ इशारा करते हैं। बुल्ले शाह का कहना है कि उन्हें मिल रहा चौतरफा समर्थन अगर आशीर्वाद में बदलता है तो वो ऐसे काम कर देंगे कि फर्क साफ नजर आएगा, चाहे वो विकास की बात हो, पारदर्शिता की बात हो, प्रशासन पर पकड़ की बात हो या फिर नैतिकता की दुहाई का तरीका, वो यादगार पारी खेलना चाहते हैं। कैमरामैन मनोज कुमार के साथ देवेंद्र कथोरिया, टोटल न्यूज, पानीपत ब्यूरो।